हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग काफ़ी अच्छे हैं और आपकी एग्जाम की प्रिपरेशन भी बहुत अच्छे तरीके से चल रही होगी। आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर, जो कि है होने वाला है INFLATION और उसका इम्पैक्ट फाइनेंशियल मार्केट पे, राइट। तो हम बात करेंगे INFLATION और उसके इम्पैक्ट के बारे में जो कि फाइनेंशियल मार्केट्स पे पड़ते हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है ये वीडियो, पूरा देखना ताकि आपको पूरी जानकारी मिल पाए। बट उसके पहले मैं कुछ चीज़ें आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपको नोट्स फ्री ऑफ कॉस्ट में चाहिए, अगर आप ट्वेंटी फोर सेवन सर्विसेज हमसे लेना चाहते हो regarding your examination, regarding your study, and you want notes for at least forty percent discount आपको पे मिल जाएंगी, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन दबा दो और उसके बाद ये जो ज्वाइन का बटन है इसके ऊपर क्लिक करो। करने के बाद जैसे ही आप ज्वाइन वाले बटन के ऊपर क्लिक करेंगे, ये काम क्यों नहीं कर रहा भाई? अच्छा, maybe due to some reason it is not working, but you will have to click on this join button. A page will appear जहाँ पे आपको IGNOU MCOM, BCOM और you know eleven twelve का दिखेगा। आपको जो है MCOM वाला ऑप्शन में जाकर के एक नॉमिनल सा फी पेमेंट करना है और आपको हमारे चैनल के Membership Plan को ज्वाइन कर लेना है। नीचे ही आपको व्हाट्सएप का लिंक भी दिखेगा, जिससे आप हमारे चैनल को ज्वाइन कर पाएंगे, हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर पाएंगे, जो कि एक्सक्लूसिवली MCOM के स्टूडेंट्स के लिए बनाया गया है, ठीक है ना। तो बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है। और अगर आप स्टडी करना चाहते हैं वन बाय वन प्लेलिस्ट के थ्रू आप स्टडी कीजिए। आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में आइए, यहाँ पे आपको ढेर सारी प्लेलिस्ट मिल जाएंगी फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर की, जिनको देख करके, जिनको पढ़ करके आप अच्छे मार्क्स एग्जामिनेशन में ला पाएंगे। साथ ही साथ अगर आपको नोट्स के द्वारा स्टडी करनी है तो मैं चाहूंगा कि आप हमारे Website पर विजिट कीजिए, जो कि है IGNOU MCOM. इस तरीके से आपको अपनी हमारी Website पर विजिट करना है, IGNOU MCOM. नीचे की तरफ आना है, I B O one, I B O two, आप जिस किसी भी कोर्स के ऊपर क्लिक करेंगे, सपोज I B O one के ऊपर आपने क्लिक करा तो इस तरीके से पेज आपको खुल जाएगा जहां पे unit wise questions with answers दिए हुए हैं। आप क्लिक here के ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे, ये देखो ये एक हाइपर लिंक है, जैसे ही क्लिक करेंगे आपके पास आंसर भी निकल करके आ जाएगा इस तरीके से, जिनको पढ़ करके आप एग्जामिनेशन में अच्छे मार्क्स ला पाएंगे, राइट। तो चलिए फिर हमारे टॉपिक की तरफ अब चलते हैं, जो कि है inflation and its impact on financial market. Okay, so let's start. So exchange rate movements have become the single most important factor affecting the values of investments, particularly on an international level. तो आपको पता है, सबसे पहले मैं INFLATION क्या होता है इसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। INFLATION का मतलब होता है किसी चीज के प्राइस, किसी भी प्राइस, किसी you know चीज के प्राइस में एक तरीके से बढ़ोतरी होना। समय के साथ जो है धीरे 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 करके जो है उसमें बढ़ोतरी हो रही है due to you know various reasons जो है INFLATION होते हैं। तो प्राइस में बढ़ोतरी को हम लोग INFLATION बोलेंगे, राइट। एक्सचेंज रेट क्या होता है ये भी आपको समझना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वो भी एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। एक्सचेंज रेट का मतलब हो गया कि दो करेंसी के बीच में जब आप उसको एक्सचेंज करोगे तो आपको कितनी वैल्यू मिलेगी। सपोज सपोज आपको एक डॉलर रुपए एक्सचेंज एक डॉलर एक्सचेंज करने हैं रुपए में, तो आपको तो आपको एक डॉलर के बदले seventy five rupees seventy six rupees मिलेंगी, जो उनकी अभी जो नेचुरल वैल्यू है, राइट, वो आपको मिल जाएगी। तो एक्सचेंज रेट्स का मतलब हो गया कि डॉलर के मुकाबले आपकी करेंसी की वैल्यू कितनी है, राइट।
सो, वही बात बोली जा रही है कि इंटरनेशनल लेवल पर जब हम इन्वेस्टमेंट्स की बात करते हैं तो उस टाइम पे एक्सचेंज रेट का मूवमेंट जो है बहुत इंपॉर्टेंट एक फैक्टर बन जाता है, क्योंकि यहाँ पे एक्सचेंज रेट जो प्राइस है जिसमें जिस तरीके का फ्लक्चुएशन होता है आपका इन्वेस्टमेंट भी उसी तरीके से फ्लक्चुएट करता रहता है। They are crucial to businesses, sales and profits forecast and to investment plans in their outcome, है ना। तो जो एक्सचेंज रेट होता है वो बहुत ही ज़्यादा you know crucial होता है आपके बिजनेस सेल्स के लिए, प्रॉफिट्स के लिए और you know investment plans के लिए जो कि आगे जा करके आप करने वाले हो। They can turn they can turn what was in a year a thriving industry into a loss making industry in two years time, है ना। तो जो कंपनी इस साल प्रॉफिट कमा रही है, अगर आप आपका एक्सचेंज रेट ठीक तरीके से you know काम नहीं किया, आपकी करेंसी की वैल्यू अगर गिरी, तो हो सकता है आने वाले समय में आपको लॉसेस भी झेलनी पड़े। कोई कंट्री कोई कंपनी सपोज थ्राइव कर रही है, है ना, थ्राइव मतलब तीन गुना स्पीड से बढ़ रही है, बड़ी हो रही है, लेकिन ऐसा भी अचानक से हो सकता है कि आपकी कंपनी एक लॉस मेकिंग कंपनी बन जाए इन टू इयर्स टाइम, दो साल के भीतर ही। Whether the products are intended for the export or the home market, इससे फर्क नहीं पड़ता कि आप अपने प्रोडक्ट को एक्सपोर्ट मार्केट में बेच रहे हो या फिर होम मार्केट में बेच रहे हो। The much favored discount cash flow approach to investment analysis is useless without taking into without taking into account exchange rate assumptions, है ना। तो जो हम बात करते हैं डिस्काउंटेड कैश फ्लो के बारे में, जहाँ पे हम अपने इन्वेस्टमेंट को एनालाइज करने की कोशिश करते हैं, ये भी एक तरीके से बेकार है अगर आप अपने एक्सचेंज रेट को ठीक तरीके से एज्यूम नहीं कर पाओगे। तो exchange rate plays a very important role in international investment, है ना। So with the growth of investment across international boundaries and a shrinking world in terms of communication, the domestic cost of food, fuel, cloth and travel are now substantially influenced by the international markets and subject to the exchange rate movements, है ना। तो जिस तरीके से हमारा जो इन्वेस्टमेंट है वो across the country, across the international boundaries वो एक तरीके से बड़ा हो रहा है, वैसे ही वहाँ की जो चीज़ें हैं, जो बाहर की जो फैक्टर्स है वो हमारे या जो कंट्री है उसमें जो इकोनॉमिक फैक्टर्स हैं उसके ऊपर उसका असर पड़ रहा है। हमें कॉस्ट ऑफ फूड ज़्यादा मिल रहा है, फ्यूल के प्राइसेस ऊपर नीचे होते रहते हैं, क्लोथ्स में, ट्रैवल्स में, हर एक चीज़ जो है हमारा एक तरीके से बहुत ही सब्सटेंशियली इन्फ्लुएंस हुआ है इंटरनेशनल मार्केट के कारण, और ये सारी चीज़ें हो रही हैं एक्सचेंज रेट के मूवमेंट्स के कारण, right. So in the present day floating exchange rate system, the currency of any individual country is only worth what you can buy with it, है ना। तो अभी के टाइम पे जो फ्लोटिंग एक्सचेंज रेट सिस्टम चल रहा है उसके हिसाब से जो करेंसी है किसी भी इंडिविजुअल कंट्री की, उसकी वैल्यू उतनी ही है कि जितना का सामान आप उससे खरीद सकते हो, है ना। What you can change it for for any particular time, या फिर आप एक पर्टिकुलर टाइम में उसके बदले आप कितना एक्सचेंज कर पाते हो, उसकी वैल्यू उतनी ही है। सपोज आज सौ रुपए आपके पास है, सौ रुपए में आप जितनी समय सामान खरीद पाओगे उतनी ही उसकी वैल्यू है आने वाले समय में। लेकिन जरूरी नहीं है कि वो सौ रुपए में आप उतना ही सामान खरीद पाओ, है ना, क्योंकि जो फ्लक्चुएशन है प्राइसेस का वो कॉन्टिन्यूअसली हो रहा है, ठीक है ना।
A country a country whose rate of inflation is consistently higher than uh, than of its uh, competitors will experience will experience will experience faster increase in production cost and its export will become more expensive than those of its lower inflation competitors. अब यहाँ देखो inflation की बात हुई कि एक ऐसी कंट्री जहाँ पे सपोज inflation जो है बहुत ही ज्यादा हाई है, तो inflation high होगा तो जो रॉ मटेरियल होगा उसका प्राइस हाई होगा, जो आप प्रोडक्ट बनाओगे जो प्रोडक्शन कॉस्ट होगा वो भी हाई होगा, जब आप अपने सामान को एक्सपोर्ट करोगे दूसरी कंट्रीज में तो उसके प्राइसेस भी बहुत ज्यादा आपको हाई मिलेंगे, है ना। तो उस केस में जो जो कंट्रीज आपसे सामान ले रही हैं वो आपसे सामान नहीं लेना चाहेंगी, क्योंकि जिनका inflation कम है उनका प्रोडक्ट का प्राइसेस कम होगा, तो उनको जहाँ ज्यादा बेनिफिट मिलेगा, जहाँ कम दाम में उनको सामान ज्यादा मिल जाएगा वो तो वहां से खरीदेंगे ना। तो inflation का जो है असर हमारे बिजनेस के ऊपर पड़ना स्टार्ट हो जाता है, right. This invariably leads to the reduction in the level of exports. अब इसके कारण जो आपका लेवल ऑफ एक्सपोर्ट है उसमें एक तरह से घटौती आती है, कटौती आती है, कट जाता है, कमता है। Rising level of imports and growing trade and current account deficit. इसके कारण से जो आपका एक्सपोर्ट लेवल है वो घटता है, आपका इंपोर्ट्स जो है उसका लेवल जो है वो बढ़ता है और आपको करंट अकाउंट डेफिसिट होने लगता है, है ना। तो करंट अकाउंट डेफिसिट का मतलब क्या होता है? करंट अकाउंट डेफिसिट का मतलब होता है जब आपका इंपोर्ट जो है एक्सपोर्ट से ज्यादा हो जाएगा तो आपको डेफिसिट होगा। This will ultimately result in weakening of the value of its currency against it, its competitors. तो आने वाले समय में क्या होगा, अल्टीमेटली जो आपकी करेंसी की वैल्यू होगी वो धीरे धीरे और घटेगी और आपकी जो you know आप जो एक्सपोर्ट करते हो वो आपका तो महंगा है ही, तो आपको जो है बहुत ज्यादा आपको इकोनॉमिक जो है प्रॉब्लम झेलनी पड़ेंगी in future. So over a long period, uh, over a long term, an historic uh, record of high inflation is often thought as an indicator of a weak currency, है ना। तो लंबे समय तक अगर आप देख रहे हो कि आपके पास you know high inflation है और uh, चीज़ें जो हैं बहुत ही सही नहीं है, तो उस केस में आप ये एक तरीके से बोल सकते हो कि जो करेंसी है उस कंट्री की वो थोड़ी सी वीक है, वो अच्छी नहीं है। A country's inflation rate is determined mainly by the combination of government's economic policies and the political climate in the country. तो किसी किसी भी कंट्री का inflation आप कैसे डिटरमाइन करोगे? इसको डिटरमाइन करने के लिए दो चीजें इसमें होती हैं, इसमें दो चीजों का कॉम्बिनेशन होता है। एक तो गवर्नमेंट की इकोनॉमिक पॉलिसीज होती हैं और साथ ही साथ कंट्री का जो पॉलिटिकल क्लाइमेट है वो भी होता है। जैसे कि अगर इंडिया की बात करें, so like in India with state populism rate of inflation has invariably been in on the rise. तो यहाँ पे पॉपुलेशन बहुत ज्यादा होने के कारण लोग परचेजिंग पावर अपना उनका बढ़, मतलब है, लोग परचेज करते हैं, उसके कारण से inflation जो है हमारे यहाँ पे थोड़ा सा देखने को मिलता है। कॉन्सिक्वेंस क्या होता है इसका? Rupee consistently depreciation against all major currency. जो भी मेजर करेंसीज है, जी बी पी है, है ना, ग्रेट ब्रिटेन पाउंड है, या फिर आपका पाउंड स्टर्लिंग के बारे में मैंने आपको बताया, यूरो है या डॉलर है, इन सब के साथ जब आप अपनी करेंसी को कंपेयर करेंगे तो आप पाएंगे कि आपकी करेंसी बहुत ही ज्यादा धीरे धीरे डिप्रिशिएट कर रही है और वीक होती जा रही है। आपको यकीन नहीं होगा, जब हमारा देश आजाद हुआ था उस टाइम पे एक डॉलर में एक रुपए होते थे, पर अभी एक डॉलर में सौ रुपए होते हैं। तो आप समझ रहे हो कि हमारी करेंसी की जो है कितनी ज्यादा डिप्रिसिएशन हुई है।
Now the financial markets are seriously affected by the inflationary pressure. तो जो फाइनेंशियल मार्केट होता है वो बहुत ही ज़्यादा इन्फ्लेशनरी प्रेशर के कारण एक तरीके से अफेक्ट होता है। The U S economy has protected itself from violent exchange and rate fluctuation of dollar because of a regime of low inflation and interest rates over a number of years. तो जो यू एस इकोनॉमी है उसने खुद को इस you know inflation से, इस you know fluctuation से बचा करके रखा है। जो भी फ्लक्चुएशन डॉलर में देखने को मिलते हैं, कैसे उन्होंने बचा करके रखा है, उन्होंने एक तरीके से लो इन्फ्लेशन रखने के लिए जो इंटरेस्ट रेट्स हैं उसमें बहुत ही ज़्यादा कटौती करके रखी हुई है, जिसके कारण से इन्फ्लेशन जो है वहाँ पे बहुत ज़्यादा बढ़ नहीं पाता है। Thus, from the long-term perspective, factors which determine the competitiveness of a particular economy and in turn strength and weakness of its currency are relative inflation rates, which further in turn are impacted by money supply growth, budget deficits, economic growth rates, employment rate, et cetera. है ना। तो वही बात यहाँ पे बोली जा रही है कि लॉन्ग टर्म में अगर हम बात करेंगे, जो आपका पर्सपेक्टिव होगा, जो फैक्टर्स होंगे you know आपकी करेंसी को डिटरमाइन करने के, आपकी इकोनॉमी को डिटरमाइन करने की या उसके स्ट्रेंथ एंड वीकनेस को बताने के, वो सारी की सारी चीज़ें जो है डिपेंड करेंगी आपके इन्फ्लेशन रेट्स के ऊपर। और ये देखा जाएगा कि आपकी कंट्री का मनी सप्लाई ग्रोथ कैसा है, आपकी कंट्री का बजट डेफिसिट कैसा है, इकोनॉमिक ग्रोथ रेट कैसा है, एम्प्लॉयमेंट रेट कैसा है। इन सारी चीज़ों से मिलकर के एक तरीके से आपका जो है इकोनॉमी बनता है। तो यहाँ पे इन्फ्लेशन रेट एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, फाइनेंशियल मार्केट को इन्फ्लुएंस करता है और इसके कारण से जो है you know हमें समटाइम्स फायदा भी होता है और समटाइम्स नुकसान भी होता है। So this is all about this topic. I hope कि आपको ये वीडियो काफी पसंद आया होगा, जहां पे मैंने आपको you know inflation और उसका इम्पैक्ट फाइनेंशियल मार्केट पे क्या होता है मैंने आपको बताया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज लाइक, कमेंट और शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखें। Bye bye, thank you.